आज बनाते हैं ये आलू परवल की मज़ेदार सी सब्ज़ी, बिल्कुल एक अलग तरीके से बनाते हैं। अगर आपके घर में कोई परवल नहीं खाता है तो आप इस तरह से एक बार ट्राई कीजिए, उन्हें ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। आलू परवल की सब्ज़ी बनाने के लिए ये देखिए, मैंने परवल को जो है पहले इस तरह से छील लिया, मैंने पहले से ही सबको छील के रखा है इस तरह से। इसके बाद हमें ऊपर और नीचे का सिरे इस तरह से काट देना है। अब इसे बीच से काट लेते हैं और एक परवल को आपको चार टुकड़ों में डिवाइड करना है, या आप दो में भी कर सकते हैं और इस तरह से कट लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने सभी को इसी तरह से काट लिया है। ये देखिए, मैंने सभी को इसी तरह से कर लिया। अगर बीज ज़्यादा बड़े हैं तो आप निकाल सकते हैं उन्हें। आलू को भी मैंने धोकर अच्छी तरह से छील कर इसे काट लिया है इस तरह से लंबी लंबी स्लाइसेस में। अब एक कढ़ाई गरम कर लीजिए, इसमें मैं डाल रही हूँ तीन टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं इसमें sabut dhaniya, एक टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं जीरा, हाफ टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ काली मिर्च, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता, हाफ टेबल स्पून डाल रही हूँ सौंफ, एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा डाल रही हूँ मैं जावित्री का फूल, चार से पाँच मैं डाल रही हूँ इसमें लौंग। अब इसे हमें स्लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट बस इसे ड्राई रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। तो दो से तीन मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट कर लीजिए और इसे निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में डाल दीजिए सरसों का तेल। मैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून जीरा और इसमें डाल देते हैं कटे हुए परवल जो हमने पहले से ही काट के रखा है। अब गैस की फ्लेम को आपको मीडियम टू हाई रखना है और इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है, जिससे जो है इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और इसका फ्लेवर जो है काफ़ी अच्छा आता है इस तरह से फ्राई करने से। साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। इसे अच्छे से चला लीजिए और इसे ढककर हम पका लेंगे। बीच बीच में इसे हमें चलाते रहना है। मैंने तीन से चार बार बीच में चलाया है। ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये पक चुका है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। सभी परवल को इसी तरह से आप निकाल लीजिए। फिर इसी बचे हुए तेल में ही जो हमने आलू काट कर रखा था वो डाल देते हैं। आप चाहे तो आलू परवल को साथ भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको पहले परवल डालना चाहिए, जिससे कि उसका जो थोड़ा वो अच्छे से फ्राई हो जाए। अब डाल देती हूँ उसमें थोड़ा सा नमक, जिससे आलू फीका ना लगे बाद में। और इसे भी हम एक से दो मिनट इसी तरह चलाते हुए अब ढककर पका लेंगे। मैंने आलू को बीच बीच में चलाया एक दो बार, तो आप भी इसे बीच बीच में एक दो बार चलाइए। और ये देखिए आलू का कलर जो है वो चेंज हो गया है, तो इसे निकाल लीजिए अब।
गाँव में शादी पार्टी में इस तरह से परवल की आलू की सब्ज़ी बनाई जाती है, तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब डाल देते हैं सेम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है मैंने। इसके बाद डाल रही हूँ एक तेज़पत्ता, एक टेबलस्पून जीरा, एक पिंच हींग। और दो मीडियम साइज़ के बारीक कटा हुआ प्याज। अब प्याज को जब तक हमें फ्राई करना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। ये देखिए प्याज का कलर जो है वो चेंज हो गया है। अब डाल देती हूँ इसमें एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट। इसके बाद डाल रही हूँ मैं दो से तीन हरी मिर्च, मैंने इसे कूट लिया है, कूट कर डाला है। और साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें एक टेबलस्पून अदरक भी मैंने कूट लिया है। तो इन सबको दो से एक, एक से दो मिनट हमें इसी तरह चलाते हुए पका लेना है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं लाल मिर्च पाउडर और एक टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सबको एक मिनट चलाते हुए इस तरह से पका लीजिए। इसके बाद जो हमने मसाले तैयार किए थे रोस्ट करके, उसका मैंने पाउडर बना लिया है और वो डाल देते हैं इसमें। इस मसाले से जो है सब्ज़ी का टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा पानी, जिससे कि मसाले जले नहीं। अब इसमें डाल देते हैं टमाटर की प्यूरी। मैंने दो से तीन टमाटर लिया है, आप चाहे तो टमाटर को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने डाला एक टेबलस्पून नमक। इसे मिला लीजिए अच्छे से और इसे ढककर मसालों से तेल अलग होने तक पका लीजिए। बीच बीच में आप चलाते भी रहिएगा जिससे मसाले जो है जले नहीं। ये देखिए मसाले जो है पक चुका है। अब इसमें डाल देते हैं हम जो हमने आलू परवल को फ्राई करके रखा था वो डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा पानी। पानी मैंने एक गिलास लिया है। इसमें डाल रही हूँ मैं एक टेबलस्पून कसूरी मेथी। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
और इसे ढककर उबाल आने तक पकने दीजिए। और ये देखिए आलू परवल की सब्ज़ी जो है कितना अच्छा बन के रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। लास्ट में इसमें डाल देते हैं धनिया पत्ता। आप इसे गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए रोटी या फिर पराठे के साथ या फिर दाल चावल के साथ। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।